मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार, मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे उड़द के बीज के बारे में। जी हां दोस्तों, mukundra Seeds का Black Gram Seeds, उड़द का बीज, इसके बारे में ये पूरा वीडियो है और इस वीडियो के माध्यम से mukundra Seeds के Black Gram seed के बारे में तमाम तरह की इसकी उपयोग बताएंगे कि इसको आपको कौन-कौन से सीजन में उपयोग कर सकते हैं, कौन से मौसम में उपयोग कर सकते हैं, कब-कब आप इसकी बुआई कर सकते हैं और इसकी डोज के बारे में भी बताएंगे और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी महत्वपूर्ण बातें भी बताएंगे कि क्यों उड़द को आपको बुआई करना चाहिए, इसकी क्या विशेषताएं होती है और खास करके mukundra Seeds के उड़द की क्या-क्या विशेषताएं हैं, जो इस वीडियो के माध्यम से महत्वपूर्ण बातों के हिस्से में आपके सामने जानकारी प्रस्तुत करेंगे। और कोई भी बीज हो दोस्तों, उसकी बुआई करते समय आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, उन सब के बारे में भी जानकारी देंगे। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं वीडियो की, आपका ज्यादा समय न लेते हुए। लेकिन अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक बटन दबा दीजिए। उपयोग की अगर हम बात करें तो क्यों उपयोग करना चाहिए दोस्तों, क्योंकि कम समय में अधिक दाने वाली भरपूर फलियां देने वाले बीज। जी हां दोस्तों, जल्दी अवधि में कम समय में अगर आपको अच्छी मात्रा में फसल लेनी है, जिसका मार्केट में भाव भी बहुत अच्छा हो, जिसमें रोग भी कम आता हो, जिसमें पानी की आवश्यकता भी कम पड़ती हो, जिसमें तम, तमाम तरह के जो अप्स एंड डाउन आते हैं मौसम में उसको भी झेलने की शक्ति हो, तो आपको उड़द के बीज का ही इस्तेमाल करना चाहिए। और जब बात आती है उड़द के बीज की, तो एक ही चीज का ध्यान रखिए, mukundra का उड़द का बीज ही बोना है। जी हां दोस्तों, Mukundra seeds black gram seed के नाम से ये थैली, ये पैकिंग आपको उपलब्ध होगी Anaaj App पर और आप आसानी से इसको खरीद सकते हैं। लेकिन इसके लेबल का आपको जरूर ध्यान रखना है, अगर आप कहीं और से भी ले रहे हैं तो mukundra Seeds का ही ये लेबल होना चाहिए और mukundra Seeds की ही पैकिंग ये होनी चाहिए, क्योंकि इस उड़द के बारे में इतनी जबरदस्त खासियत है जो आपको बाजार के दूसरे उड़द के बीज में बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। जी हां दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। उपयोग के बारे बाद में आपको बताते हैं कि इसकी डोज कितनी लेनी है। 8 से 10 किलो प्रति एक एकड़ आपको ये दवाई, ये बीज की मात्रा लेनी है। जी हां दोस्तों, लगभग 10 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको ये बीज की बुआई करनी है और कैसे करनी है उसकी ज्यादा जानकारी देते हैं महत्वपूर्ण बातों के हिस्से में। जी हां दोस्तों, सबसे पहली बात तो उड़द के लिए आर्द्र और गर्म जलवायु की आवश्यकता होती है। मतलब ज्यादा ठंडक में, मतलब नवंबर, दिसंबर, जनवरी इस टाइम पे उड़द नहीं होता है, या तो होगा मार्च, अप्रैल, मई के टाइम पे गर्मियों का उड़द बोलते हैं, या फिर होगा अभी जुलाई, अगस्त, सितंबर इस समय में। और तापमान जो होना चाहिए दोस्तों वो 25 से 30 डिग्री सेल्सियस का होना चाहिए जब उड़द की बुआई आपको करनी है। उड़द की बुआई के लिए दोमट मिट्टी उपयुक्त होती है और अच्छी तरह से खेत की जुताई करें, रोटावेटर की सहायता से मिट्टी को बारीक कर लें, बिल्कुल मिट्टी को बारीक और मुलायम और भुरभुरी कर लें। और कोशिश करें दोस्तों कि साल में एक बार आपको दो बैग 50-50 किलो के एसएसपी के जरूर डालने चाहिए अपने खेत में, चाहे आप उड़द की खेती कर रहे हो चाहे आप अन्य कोई खेती कर रहे हो, ताकि जमीन को मुलायम और भुरभुरी बनाया जा सके और जमीन की उर्वरकता को बरकरार रखा जाए, जमीन की उत्पादकता को बरकरार रखा जाए। दोस्तों बुआई का समय गर्मियों में, मैंने जैसे बताया दो बार आप इसकी बुआई कर सकते हैं साल में। एक तो गर्मियों के, के समय तो आपको फरवरी मार्च में करनी है, अप्रैल महीने में उड़द की खेती कर सकते हैं। मतलब फरवरी में आप बोएँगे तो फरवरी मार्च अप्रैल आते आते तक फसल की कटाई आप कर सकते हैं। और बारिश के समय आपको जून जुलाई में इसका बुआई करनी है तो लगभग आप अगस्त सितंबर तक इसकी कटाई कर सकते हैं। तो ये दोनों ही चरण उड़द के लिए महत्वपूर्ण है, दोनों ही जो मैंने अलग-अलग स्टेज बताई है। इस समय तापमान भी 25 से 30 डिग्री रहता है, वायुमंडल में थोड़ी सी गर्म और शुष्क हवाएँ भी चलती है और मौसम बिल्कुल उड़द की खेती के अनुकूल रहता है, तो उसी समय आपको ये उपयोग में लेना है। और दोस्तों कोशिश करें कि एक एकड़ में दो बैग एसएसपी या डीएपी की खाद का प्रयोग करना है, चाहे आप उड़द की खेती करें चाहे आप अन्य कोई भी फसल की खेती करें। जितना आप एसएसपी डालेंगे उतना जमीन को भुरभुरी और मुलायम बनाएगा। जैसा कि मैं हर बार हर वीडियो में कहता हूं, हम वैसे भी केमिकल ज्यादा डालते हैं अपनी खेती में, तो इसीलिए जमीन कड़क और सख्त हो जाती है, इसलिए आपको एसएसपी डालना बहुत जरूरी है। पहली बार 15 दिन के बाद और दूसरी बार 30 से 45 दिन के बाद यूरिया डाल सकते हैं। उड़द में 4-5 सिंचाई की आवश्यकता होती है। जून जुलाई की अगर हम बात करें तो दोस्तों वैसे भी 4-5 बार बारिश हो जाती है हल्की हल्की, और उस बारिश से काम हो जाता है। लेकिन अगर हम मार्च अप्रैल और फरवरी मार्च अप्रैल की बात करें तो उस टाइम आपको सिंचाई की आवश्यकता होती है। तो जहाँ पर पानी हो, जहाँ पे सिंचाई का पूरा प्रबंधन हो, वहीं पर ही आपको उड़द की खेती करनी चाहिए। खरपतवार नियंत्रण के लिए अच्छी तरह से निंदाई और गुड़ाई करनी है, और निंदाई गुड़ाई के साथ में आप किसी खरपतवार नाशक का भी प्रयोग कर सकते हैं, चाहे वो इमेजी थापर हो या फिर वो क्लॉडिना ही क्यों ना हो।
उड़द में इल्ली का अटैक, रस चूसक कीट, सफेद मक्खी, पीला मोजेक वायरस, पाउडरी मिल्ड्यू रोग की रोकथाम के लिए समय-समय पर दवाइयों का प्रयोग करना है। जैसे शुरुआत में खरपतवार नाशक का, फिर उसके बाद में फफूंदी नाशक, और अगर रस चूसक कीड़े हैं तो इमिडा क्लोरोपिड का कर सकते हैं। फफूंदी नाशक में आप कार्बन डाइजम मैनकोजेब का कर सकते हैं या प्रोपिनेप का कर सकते हैं। ये जो सस्ते टेक्निकल हैं जो हम करीब-करीब हर फसल में डालते हैं, वही तरह की दवाइयां आपको mukundra के उड़द के बीज में भी करनी है अगर आवश्यकता है तो। ये थी इसकी तमाम महत्वपूर्ण बातें। और अब बात कर लेते हैं दोस्तों सावधानियों की। जी हाँ दोस्तों, सावधानी में अगर हम सबसे पहली बात करें तो जो कतार से कतार की दूरी है वो लगभग एक हाथ जितनी दूर रहनी चाहिए। अगर एक बीज यहाँ हमने गिराया है तो दूसरा बीज इस जगह होना चाहिए। 30 से 45 सेंटीमीटर की दूरी होनी चाहिए, तभी ये बढ़िया तरीके से फुटान कर पाएगा जब अंकुरण अवस्था के ऊपर निकलेगा तब। और तापमान 25 से 30 डिग्री जो कि जून-जुलाई के समय में होता है और फरवरी-मार्च के समय में भी होता है। 50 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप डीएपी डाल सकते हैं। और बोने के समय अच्छे अंकुरण हेतु भूमि में 10 सेंटीमीटर तक गहराई में बीज बोना चाहिए। अगर आप रोटावेटर से पहले ही जमीन को तैयार कर लेते हैं तो आराम से 10 सेंटीमीटर तक बीज अंकुरण जाता है। बीज की बुआई 10 सेंटीमीटर तक ऑटोमेटिक ही हो जाती है। बीज 2.5 से 3 सेंटीमीटर गहरा बोना है। बीज बुआई के समय हाथ के दस्ताने और मुंह पे मास्क जरूर लगाना है और बीज जितना हो सके बीज उपचार करके ही ओढ़ना है। बीज बुआई करते समय कुछ खाना पीना नहीं है। पैकेट का पूरा उपयोग के करने के बाद में उसको पूरी तरीके से नष्ट करके आबादी से दूर जमीन में गाड़ देना है, अन्य किसी उपयोग में बिल्कुल भी नहीं लेना है। ये तमाम सावधानियां रखनी है आपको जब भी आप mukundra या फिर किसी भी कंपनी का कोई भी बीज का इस्तेमाल करें, अक्षरशः ये सावधानियां आपको अपनानी है। ये थी पूरी जानकारी mukundra Seeds के Black Gram seed के बारे में, उड़द के सीड के बारे में। आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे प्रभात Fertilizers के प्रभात शक्ति BIO FERTILIZER के बारे में। जी हां दोस्तों, और ज्यादा व्यापकता से विस्तृत रूप से आपको प्रभा शक्ति के बारे में आने वाले वीडियो में बताएंगे। ये पूरी जानकारी, ये पूरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और नोटिफिकेशन का बेल आइकन, घंटी वाला बटन जरूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।